Hello everyone, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों, आप अपने फ़ोन को कभी ना कभी तो इधर उधर रख ही देते होगे, जैसे कि मैं भी अपने फ़ोन को कभी ना कभी इधर उधर रख ही देता हूँ, कभी चार्ज में लगाकर छोड़कर कहीं चले जाता हूँ। तो सभी लोग ऐसे कभी ना कभी करते ही हैं, लेकिन उस वक्त हमारे फ़ोन को कोई लेकर कोई यूज़ करने लगता है या फिर हमारे फ़ोन को कोई टच करता है तो हमें पता नहीं चल पाता है कि हमारे फ़ोन को किसने आखिर यूज किया है, क्या-क्या उसने देखा है। तो आज आप इस video को देखते रहिए, क्योंकि इस video में आपको एक ऐसा ट्रिक पता चलने वाला है जिसके बाद अगर आपके फ़ोन के साथ कोई भी छेड़खानी करेगा या फिर कोई हल्का सा टच भी करेगा तो आपको पता चल जाएगा, उसका काम तमाम हो जाएगा और आपका खेल शुरू हो जाएगा। जी हाँ, ऐसा कुछ उसके साथ होगा जो कि उसको भी पता नहीं चल पाएगा कि उसके साथ अभी क्या हो रहा है, जो कि आपको सिर्फ पता रहेगा कि अगर आपके फ़ोन के साथ कोई भी टच किया, कोई भी छेड़खानी किया तो उसके साथ बहुत ही बुरा होने वाला है। तो आप इस ट्रिक को जरूर सीखिए, बहुत ही मजा आने वाला है आज की इस video में। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों, video पसंद आए तो video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में कोई सा भी ब्राउज़र आप ओपन कर लो। जैसे कि मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करता हूं तो मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको सर्च करना है feedise dot com, F W D C E dot com. Okay, spelling आप सही सही लिखना और उसके बाद इसे आपको सर्च कर लेना है। और सर्च करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ पर सिंपल आपको यहाँ से उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। एक एप्लीकेशन है, बहुत ही सीक्रेट है, तो आपको अभी के अभी डाउनलोड कर लेना है, नहीं तो ये कभी भी हट सकता है। ओके, तो यहाँ पर आप डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है तो मैं सिंपल इसे ओपन कर लेता हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको गॉट it पे क्लिक करना है और गॉट it पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। ओके, और यहाँ पर अलाउ मांग रहा है, सिंपल अलाउ पर क्लिक कर देंगे, यहाँ से अलाउ कर देंगे, यहाँ से अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पर सब कुछ हो चुका है। अब यहाँ पर आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको एक camera का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको camera पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, फ्रंट और बैक। सिंपल आपको फ्रंट पे टिक करना है, फ्रंट पे ही टिक करना है। ओके, तभी ये अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा। यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्रीव्यू मोड मिल जाता है, वीडियो रेजोल्यूशन मिल जाता है। तो ये सब कुछ उतना फालतू है, यहाँ पर कुछ नहीं करना। सिंपल बैक आएंगे और बैक आने के बाद यहाँ पर ये जो आप स्टार्ट वाला बटन देख रहे हो, यहाँ पर स्टार्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अलाउ परमिशन, सिंपल इस एप्लीकेशन को परमिशन देना है और बैक कर देना है। अब बैक करने के बाद अब यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड में नहीं दिखा पाऊंगा, इसके लिए हमें डायरेक्ट अपने फ़ोन स्क्रीन पर चलना होगा। तो कैसे कैसे होता है मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए कि अगर आपने अपने फ़ोन को कहीं पर रख दिया और कोई दूसरा पर्सन आकर आपके फ़ोन को लेता है और आपका फ़ोन तो लॉक ही रहेगा, तो वो आपके फ़ोन को अनलॉक करने की कोशिश करता है, आपका उस आपका जो पैटर्न है उसको नहीं पता है। ओके, तो अगर वो आपके फ़ोन का पैटर्न गलत सलत डालता है तो उस वक्त आपका फ़ोन का ये front camera जो है वो एक्टिव हो जाएगा और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देगा। जी हाँ, फ़ोटो कैप्चर करना ये सब तो पहले आता था कि अगर आपके पैटर्न कोई उल्टा सीधा डालता है तो वो फ़ोटो क्लिक कर लेता है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग ये सबसे पहली बार होने वाला है। और क्या-क्या वो कैसे कैसे एक्सप्रेशन देकर, कैसे कैसे एक्टिविटी देकर वो आपके फ़ोन को चलाता है, वो आप सब कुछ देख पाओगे। ओके, तो यहाँ पर आपको जैसे कि यहाँ पर अपना देख सकते हैं, और यहाँ पर अगर आपको देखना है सिंपल आपको इसी एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप ये जो देख रहे हो यहाँ पर आ, ये जो गैलरी वाला आइकन, सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर उसका पूरा वीडियो आ जाएगा और आप आसानी से यहाँ से देख पाओगे। तो बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन यार, एक बार आप ज़रूर ट्राई करना अपने फ़ोन में। और कैसे डाउनलोड करना है मैंने आपको बता ही दिया, आप डाउनलोड कर लीजिएगा इस एप्लीकेशन को। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई नए ट्रिक के साथ, अब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।